ओके, तो कैसे हो सबके सब? आज हम लोग बात करने वाले भाई Armor Trim के ऊपर। कौन से कौन से टाइप के Armor Trim है, किधर मिलेगा, कितना परसेंट चांस है, सबके ऊपर भाई डिटेल में बात करने वाले। देखो इसके ऊपर हम लोगों ने पहले भी एक वीडियो बनाया था, लेकिन वो बहुत पहले था और उसके बाद बहुत सारा चेंजेस हुआ और कुछ नया Armor Trim भी आ चुका है। तो फिर से एक बार बात करना तो बनता है भाई। तो चलो भाई आज का वीडियो शुरू करते हैं। ओके, तो कुल मिला के भाई 16 टाइप का Armor Trim अपने को देखने को मिला है और ये सारा का सारा Armor Trim अपने को अलग अलग स्ट्रक्चर में देखने को मिलता है, अलग अलग चांसेस होता है, उसके ऊपर ही बात करने वाले हम लोग। पहले हम लोग बात करने वाले सबसे सस्ता Armor Trim के ऊपर, और ये है भाई अपना आई Armor Trim. कुछ इस तरीके का दिखता है भाई और काफी ज्यादा रेयर बिल्कुल नहीं है, ये बहुत सस्ते में मिल जाता है। अगर अपने को आई Armor Trim चाहिए तो पहले अपने को जाना पड़ेगा भाई स्ट्रॉन्ग होल्ड के अंदर, बिल्कुल। और सबसे ज्यादा सस्ता Armor Trim ये क्यों है? क्योंकि ये भाई बहुत ही ज्यादा आसानी से मिल जाता है। अपने को बस स्ट्रॉन्ग होल्ड के अंदर आना है और ये लाइब्रेरी के अंदर आ जाना है। लाइब्रेरी के अंदर भाई 100% चांस होता है कि इधर जितना भी चेस्ट स्पॉन हो उसके अंदर एक Armor Trim तो जरूर मिलेगा। ये लो देख लो भाई, ये मिल गया अपने को आई Armor Trim. और इसी के साथ साथ इसके ऊपर भी एक चेस्ट जनरेट होता है एंड ये रहा वो चेस्ट। एंड देख सकते हो भाई इसके अंदर भी अपने को मिल चुका है भाई आई Armor Trim. वैसे ये क्या है भाई? भाई साहब काफी ज्यादा अच्छा लूट है। तो बिल्कुल मेरे भाई हर एक स्ट्रॉन्ग होल्ड के लाइब्रेरी के अंदर भाई 100% चांस होता है कि अपने को भाई अपने को भाई आई Armor Trim जरूर मिलेगा। और कभी कभी अगर लक अच्छा हो ना भाई तो एक स्ट्रॉन्ग होल्ड के अंदर अपने को मल्टीपल लाइब्रेरी देखने को मिलता है। ये देख लो इधर और एक लाइब्रेरी है और इधर और भाई मिलेगा Armor Trim. ये आ गए हम लोग दूसरे वाले लाइब्रेरी में एंड इधर ये देख लो, ये वाले चेस्ट में देख लो Armor Trim बिल्कुल। और अगर हम लोग ये वाले चेस्ट में देखेंगे तो इधर भी Armor Trim बिल्कुल मेरे भाई। <laughs> तो ये वाला Armor Trim को कलेक्ट करना सबसे ज्यादा सिंपल है। बस स्ट्रॉन्ग होल्ड के अंदर जाओ भाई, आराम से मिल जाएगा। और इधर ही खत्म नहीं होता है, लाइब्रेरी के अंदर तो मिलेगा ही मिलेगा और बाहर चेस्ट के अंदर भी मिल सकता है। ये जो बाहर वाला चेस्ट होता है ना, इसको ऑल्टर चेस्ट कहते हैं और इसके अंदर भी Armor Trim देखने को मिलता है भाई। दस परसेंट चांस इधर भी होता है कि अपने को एक मिल जाए। तो फिलहाल तो भाई लक अच्छा नहीं जा रहा है तो नहीं मिला मेरे को, लेकिन मिल जाता है भाई। मतलब अगर तुम लोग एक स्ट्रॉन्ग होल्ड के अंदर आओगे तो मल्टीपल Armor Trim अपने को देखने को मिलेगा। अभी चलते अपने दूसरे नंबर की Armor Trim के ऊपर। इसका भी बहुत तगड़ा चांस है। ये है भाई वैक्स Armor Trim. ये रहा भाई, कुछ इस तरीके का दिखता है ये, काफी ज्यादा यूनिक भाई ये दिखता है। और इसी के साथ साथ एक यूनिक जगह पे ये मिलता है भाई। ये मिलता है भाई वुडलैंड मेंशन के अंदर। देखो ये वाले Armor Trim का चांस तो बहुत ज्यादा हाई है, मतलब 50% चांस होता है कि अगर हम लोग एक वुडलैंड मेंशन के अंदर आए तो अपने को ये वाला Armor Trim देखने को मिल जाएगा। लेकिन भाई वुडलैंड मेंशन के अंदर 50% भी कमी है <laughs> क्योंकि इधर भाई चेस्ट अपने को देखने को मिलता नहीं है, तो ये थोड़ा सा मुश्किल काम है। इधर एक चेस्ट है और बूम भाई <laughs> मिल गया मेरे को भाई मैं कह रहा था मुश्किल है और मिल गया मेरे को। तो बिल्कुल मेरे भाई ये वाले Armor Trim का चांस काफी ज्यादा अच्छा है और वुडलैंड मेंशन के अंदर बहुत आसानी से ये मिल जाता है भाई। तो चलो भाई दो दो हम लोगों ने बहुत हाई चांस वाला Armor Trim तो देख लिया। अभी हम लोग देखने वाले थोड़ा सा लो चांस वाला Armor Trim. ये है भाई अपना ब्रांड न्यू Armor Trim जिसका नाम है भाई वे फाइंडर Armor Trim. अभी ये थोड़ा सा रेयर है बेडरॉक एडिशन के लिए। बिल्कुल बेडरॉक एडिशन में भाई ये मिलने का चांस है भाई सिर्फ और सिर्फ 1.8%, जबकि जावा में ये चांस भाई थोड़ा सा इंक्रीज हो जाता है। जावा में भाई चांस होता है 8.3% कि ये मिल जाए। अभी ये मिलेगा कहां पे? ये मिलेगा भाई brand new structure trail ruin के अंदर। तो ये है अपना ट्रेल रुइन और इधर अपने को देखने को मिलेगा वे फाइंडर Armor Trim, जिसके लिए अपने को करना क्या है बहुत सिंपल है भाई। इधर अपने को देखने को मिलेगा बहुत सारा सस्पिशियस सैंड। ये देख लो भाई, ये है अपना सस्पिशियस ग्रेवल। अपने को बस झाड़ू लगाना होगा और सिर्फ और सिर्फ 1.8% चांस होगा कि इधर से निकल जाए भाई वे फाइंडर Armor Trim. देखो ये वाला Armor Trim थोड़ा सा रेयर तो है, थोड़ा सा मगजमारी करना पड़ेगा फिर जाके मिलने वाला ही है Armor Trim. तो let's go, ये तो गया अपना वे फाइंडर Armor Trim. अभी बात करते हैं अपना नेक्स्ट Armor Trim के ऊपर जो कि है भाई क्वेस्ट Armor Trim. तो इसका भी डिजाइन काफी ज्यादा कूल है और काफी अच्छा ये भी दिखता है। और ये वाला Armor Trim भी काफी ज्यादा रेयर तो नहीं है, ये मिल जाता है भाई, ये मिलता है अपने को भाई सिपरैक के अंदर। ओके तो सिपरैक तो मिल चुका है, लेकिन चांस कितना है भाई? देखो सिपरैक के अंदर जो है तीन तीन चेस्ट स्पॉन होता है, treasure chest, map chest and supply chest, और तीनों के अंदर भाई 16.7% चांस होता है कि अपने को एक नहीं दो दो Armor Trim मिल जाए। <laughs> बिल्कुल एक साथ दो दो मिलता है ये Armor Trim. अभी देखते क्या अपना लक अच्छा है, इधर मिलेगा अपने को Armor Trim. हेलो जी, नहीं मेरा लक बहुत खराब है भाई, इधर Armor Trim नहीं है। तो चलो भाई एक और सिपरैक के अंदर आ चुके हैं, अभी देखते हैं इसके अंदर मिलेगा कि नहीं मिलेगा भाई। इसके अंदर बिल्कुल 100% मिल चुका अपने को दो दो क्वेस्ट Armor Trim. तो बिल्कुल मेरे भाई थोड़ा सा एक दो सिपरैक के अंदर अगर हम लोग ढूंढेंगे तो क्वेस्ट Armor Trim भाई आराम से मिल जाएगा। तो चलो भाई अभी हम लोग बात करने वाले अपना नेक्स्ट वाले Armor Trim के ऊपर। ये है भाई ड्यून Armor Trim और ये भी काफी तगड़ा डिजाइन है भाई, पीछे पीछे सब कुछ बना हुआ है। और ये वाला Armor Trim भी भाई काफी ज्यादा रेयर नहीं है, बहुत आसानी से मिल जाता है। अपने को किधर जाना है, बहुत सिंपल, अपने को जाना है भाई डेजर्ट टेम्पल के अंदर। तो ये लो आ चुके हैं हम लोग डेजर्ट टेम्पल के अंदर। अपने को जाना है नीचे बिल्कुल एंड प्रेशर प्लेट तोड़ देना है। अभी इधर चार चेस्ट मिलता है अपने को, ठीक है। तो हर एक चेस्ट के अंदर भाई 14.3% चांस होता है कि अपने को एक नहीं दो दो Armor Trim मिल जाए। और इधर चार चेस्ट मिलता है तो टोटल होता है भाई 57.2%, मतलब ऑलमोस्ट 50% चांस होता है कि अपने को दो दो Armor Trim मिल जाए। अभी देखते लक कितना अच्छा है भाई।
ये लो मिल चुका है भाई दो दो Armor Trim. तो अपने को मिल गया भाई दो दो Armor Trim. तो ये वाला Armor Trim भी भाई बहुत आसानी से मिल जाता है, बस अपने को आ जाना है डेजर्ट टेम्पल में, बस काम खत्म भाई। तो चलो मेरे भाई अभी बात करते हैं अपना नेक्स्ट वाला Armor Trim के ऊपर। ये है भाई सेपर Armor Trim. काफी ज्यादा सिंपल इसका डिजाइन है और नीट एंड क्लीन है भाई, ज्यादा कुछ मगजमारी है नहीं, बहुत तगड़ा ये भी दिखता है। तो ये वाला Armor Trim अपने को मिल सकता है भाई वंस अगेन ट्रेल रुइन के अंदर। तो बहुत ही ज्यादा सिंपल है ये वाला Armor Trim भी भाई सस्पिशियस ग्रेवल के अंदर मिलता है। तो बहुत ही ज्यादा सिंपल है भाई, ट्रेल रुइन के अंदर जो सस्पिशियस ग्रेवल मिलेगा उसके अंदर से ही अपने को मिलेगा भाई सेपर Armor Trim. और चांस कितना है, देखो चांस बहुत ही ज्यादा कम है भाई। बेडरॉक एडिशन के अंदर सिर्फ और सिर्फ 1.8% चांस होता है कि अगर हम लोग सस्पिशियस ग्रेवल को तोड़ेंगे तो उसके अंदर से अपने को मिल जाए सेप सीपर Armor Trim. तो let's go, चलते अपना नेक्स्ट Armor Trim के ऊपर। ये है भाई स्पायर Armor Trim. बूम भाई, ये वाला Armor Trim भी काफी ज्यादा खूबसूरत है दिखने में, ये भी काफी तगड़ा है। और ये वाला Armor Trim अपने को मिल जाएगा भाई एंड सिटी के अंदर। तो ये वाला Armor Trim थोड़ा सा एंड गेम Armor Trim है, ड्रैगन को मारने के बाद ही भाई ये वाला Armor Trim अपने को मिल सकता है। लेकिन चांस कितना है, देखो सिंपल सा फंडा है, एंड सिटी के अंदर जितना भी चेस्ट जनरेट होगा उसके अंदर भाई 6.7% चांस होगा कि अपने को एक स्पायर Armor Trim मिल जाए। चांस थोड़ा सा कम है, लेकिन दो तीन एंड सिटी अगर घूमेंगे तो आराम से मिल जाएगा भाई। तो चलो मेरे भाई चलते अपना नेक्स्ट Armor Trim के ऊपर, जो कि है भाई रेजर Armor Trim. भाई साहब ये वाला Armor Trim भाई सिंपल के ऊपर बहुत तगड़ा डिजाइन है। और ये कहाँ मिलेगा अपने को? <laughs> फिर से भाई हाँ ट्रेल रुइन के अंदर जाना पड़ेगा इसके लिए अपने को। तो ये तो पता चल गया कि ये भाई मिलेगा ट्रेल रुइन के अंदर, लेकिन चांस कितना है इसका भी सेम है भाई, बेडरॉक एडिशन में इसका चांस है भाई 1.8% और जावा के लिए 8.3% फिर से। तो let's go मेरे भाई, बात करते हैं अपना नेक्स्ट Armor Trim के ऊपर, जो कि भाई रिब Armor Trim. ये वाला Armor Trim भाई काफी ज्यादा कूल है और इसका डिजाइन वाह, ये मैंने गोल्ड से किया है <laughs> लेकिन फिर भी इसका कलर बहुत ही ज्यादा ऑरेंज है, मतलब थोड़ा सा फायर टाइप का है इसका कलर, मतलब समझ सकते हो कहां से मिलेगा। इसके लिए अपने को जाना पड़ेगा भाई नेदर के अंदर। और नेदर में कहां जाना है? <laughs> नेदर में अपने को जाना है भाई नेदर फोर्टिस के अंदर, बिल्कुल। और फोर्टिस के अंदर आके भाई अपने को ढूंढना है चेस्ट। और चांस कितना है देखो, बहुत ही ज्यादा कम चांस है, 6.7% चांस है, लेकिन मिल जाता है। ये देख लो अपने को मिल चुका है भाई रिब Armor Trim. तो ये वाले Armor Trim के लिए भाई थोड़ा सा मेहनत तो करना पड़ेगा, <laughs> थोड़ा बहुत नेदर में घूमना पड़ेगा, फिर जाके ये वाले Armor Trim मिलने वाला है। तो let's go, चलते अपना नेक्स्ट Armor Trim के ऊपर।
ये वाला Armor Trim काफी ज्यादा नीट एंड क्लीन है, सिंपल सा इसका डिजाइन है, यही चीज इसको काफी ज्यादा यूनिक भी बनाता है। तो ये वाले Armor Trim का नाम है भाई होस्ट Armor Trim, और ये कहाँ मिलता है? <laughs> वंस अगेन बिल्कुल ट्रेल रुइन के अंदर। तो कुल मिला के भाई चार चार Armor Trim मिलने वाला है ट्रेल रुइन के अंदर। लेकिन चांस कितना है? इसका भी चांस लो है भाई, 1.8% चांस है बेडरॉक में, और जावा में भाई वंस अगेन 8.3% चांस है। अपने को भाई सिर्फ और सिर्फ सस्पिशियस ग्रेवल के अंदर छानबीन करना है और ये वाला Armor Trim भी अपने को मिल सकता है भाई। तो ट्रेल रुइन भाई एकमात्र स्ट्रक्चर है भाई जिसके अंदर दो से ज्यादा तरीके का Armor Trim मिल सकता है। तो चलो मेरे भाई नेक्स्ट नंबर पे अपना जो Armor Trim है ये है भाई वाइल्ड Armor Trim. तो नाम सुन के ही पता लग जाता है भाई ये वाला Armor Trim मिलेगा अपने को जंगल टेम्पल के अंदर। देखो जंगल टेम्पल के अंदर बेसिकली दो दो दान पेटी स्पॉन होता है और चांसेस काफी ज्यादा हाई है भाई, 33.3% चांस होता है कि एक चेस्ट के अंदर अपने को मिल जाए भाई वाइल्ड Armor Trim. इधर तो नहीं है भाई, अभी देखते क्या इधर को है। हाँ बिल्कुल है भाई, मिल जाएगा। ये बिल्कुल भी रेयर नहीं है, आराम से मिल जाएगा। बस एक जंगल टेम्पल ढूंढ लो भाई, वाइल्ड Armor Trim तो मिल ही जाएगा। तो चलो भाई अब तक हम लोगों ने जो जो Armor Trim के ऊपर बात किया वो भाई थोड़ा सा मगजमारी करने के बाद मिल जाता है, ठीक है, उतना भी दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन इसके बाद जो Armor Trim के ऊपर बात करने वाले ये काफी ज्यादा मुश्किल से मिलता है भाई। ये है भाई वर्ड Armor Trim. इसके बीच में भाई एक वार्डन का फेस बना हुआ है और डिजाइन के तौर पे अगर देखें तो इसका डिजाइन काफी यूनिक है। यूनिक के साथ साथ इसको लेना भी बहुत ज्यादा मुश्किल है भाई, क्योंकि ये मिलता है सबसे खतरनाक स्ट्रक्चर के अंदर, एंड सिटी के अंदर। बिल्कुल भाई ये वाला Armor Trim सिर्फ लेना मुश्किल नहीं है, मगजमारी का भी काम है। <laughs> क्योंकि इसका चांस पता है कितना है? इसका चांस बहुत ज्यादा कम है, 5% चांस होता है सिर्फ और सिर्फ भाई कि अपने को एक चेस्ट के अंदर ये वाला Armor Trim मिल जाए। अरे यार चिल्लाओ मत ना भाई, <laughs> डर लगता है। मैंने तो भाई पूरा का पूरा एंड सिटी घूम लिया, लेकिन मेरे को ये वाला Armor Trim नसीब नहीं हुआ। तो चलो भाई नेक्स्ट हम लोग बात करने वाले ये वाले Armor Trim के ऊपर। ये है भाई सबसे प्यारा स्नाउट Armor Trim. इसका डिजाइन भी काफी ज्यादा यूनिक है और जितना इसका डिजाइन अच्छा है ना उससे बढ़िया जगह पे ये मिलता है। इसके लिए भी अपने को जाना पड़ेगा नेदर के अंदर। अभी नेदर के अंदर तो आ गए, लेकिन इधर से जाना किधर है? इधर से अपने को जाना पड़ेगा भाई पिगलिन बेसिन के अंदर, बिल्कुल। और ये वाला जगह भी भाई कितना ज्यादा खतरनाक है वो कहने की जरूरत नहीं है। देखो 8.3% चांस है कि इधर अपने को भाई एक स्नाउट Armor Trim मिल जाए। देखो काफी ज्यादा रेयर तो नहीं है और पिगलिन बेसिन के अंदर बहुत सारा चेस्ट स्पॉन होता है तो आराम से मिल जाएगा। तो let's go. चलो भाई अभी हम लोग बात करने वाले सबसे बेस्ट Armor Trim के बारे में। ये वाला Armor Trim भाई डिजाइन के मामले में सबसे ज्यादा बेस्ट है भाई। क्या दिखता है ये Armor Trim, बिल्कुल ही अलग टाइप का आर्मर बना देता है, इतना कूल दिखता है ना भाई।
भाई जितना कूल ये दिखता है <laughs> उतना हॉट जगह पे ये मिलता है। ये वाला Armor Trim भी मिलता है भाई एंशिएंट सिटी के अंदर। बिल्कुल ये वाला Armor Trim काफी ज्यादा रेयर है। इसका चांस पता है कितना है? इसका चांस है सिर्फ और सिर्फ 1.2%। मतलब अपने को पूरा का पूरा एंशिएंट सिटी घूमना पड़ेगा और शायद से एक से ज्यादा एंशिएंट सिटी के अंदर जाना पड़ेगा, फिर जाके अपने को देखने को मिलेगा ये वाला Armor Trim। भाई देखो जितना खूबसूरत ये Armor Trim दिखता है ना भाई, <laughs> इसके लिए इतना मेहनत तो करना पड़ेगा। तो ये लो जी आ चुका है अपना नेक्स्ट Armor Trim और ये वाला Armor Trim भी काफी अच्छा दिखता है और बीच में भाई एक सर्कल सा बना हुआ है। और इस Armor Trim का नाम है भाई सेंट्री Armor Trim। <laughs> कहाँ मिलता है भाई? बहुत ही आसान जगह पे मिलता है, पिलेजर आउटपोस्ट। तो बहुत ही ज्यादा सिंपल है भाई, पिलेजर आउटपोस्ट के अंदर एक ही चेस्ट होता है सबसे ऊपर में, लेकिन चांस कितना है भाई? देखो बहुत तगड़ा चांस है भाई, 25% चांस है कि पिलेजर आउटपोस्ट के अंदर अपने को एक सेंट्री Armor Trim मिल जाए। यार क्या पनौती लग गया भाई, <laughs> कोई भी Armor Trim नहीं मिल रहा है मेरे को। तो चलो भाई चलते हैं अपना नेक्स्ट शानदार वाला Armor Trim के ऊपर। ये है भाई टाइड Armor Trim। इसका भी लुक मेरे भाई काफी ज्यादा क्रेजी है और काफी ज्यादा क्रेजी जगह पे ये मिलता है। जाएंगे लेकिन उससे पहले सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि अपने पास भाई लूटिंग 3 होना चाहिए। ये वाला Armor Trim अगर चाहिए फटाफट भाई लूटिंग 3 उठा लो। उसके बाद क्या करना है, उसके बाद अपने को जाना पड़ेगा भाई ओशन मॉन्यूमेंट के अंदर। बिल्कुल अभी देखो सीन क्या है, ओशन मॉन्यूमेंट के अंदर कोई भी दान पेटी तो स्पॉन होता नहीं है, तो मिलेगा कहाँ पे? <laughs> बहुत सिंपल है भाई, अपने को बस लूटिंग 3 लेना है और जाके भाई एल्डर गार्डियन के साथ फाइट करना है। अभी देखो हम लोग अगर एल्डर गार्डियन को मारेंगे तो टोटल 20% चांस होता है कि वो बंदा भाई एक Armor Trim ड्रॉप कर दे। देखो ये वाला बंदा तो किया नहीं। टोटल भाई 16 तरीके का Armor Trim फिलहाल भाई गेम में है और भी शायद से ऐड हो सकता है। 7 तारीख को अपडेट आने वाला है भाई, मैं तो सारा का सारा कलेक्ट करने वाला हूँ। तुम लोग बताओ कमेंट सेक्शन में कि कौन सा वाला तुम लोगों को सबसे अच्छा लगा और कौन सा वाला तुम लोग कलेक्ट करने वाले हो। तो चलो भाई आज का वीडियो इधर ही खत्म करते हैं। तो मैं मिलता हूँ तुम लोगों को नेक्स्ट वीडियो में।